जो फाउंडर या यूजर OES मोबाइल एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं करना चाहते हैं, उन्हें ऐसा लग रहा है कि प्ले स्टोर में मौजूद OES का यह मोबाइल एप्लीकेशन फेक है, रियल नहीं है, तो उन्हें मैं बताना चाहूँगा कि OES का mobile application onpassive.com web portal पर ऐड कर दिया गया है। OES मोबाइल एप्लीकेशन का link onpassive.com web portal पर शेयर किया गया है। अब आप OES मोबाइल एप्लीकेशन को Onpassive Web Portal से डाउनलोड कर सकते हैं। OES मोबाइल एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से किस तरह से डाउनलोड करना है, इस पर मैंने पहले ही एक वीडियो बना दिया है, जिसे मैं इस वीडियो के अंत में लगा दूंगा। उस पर क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं। लेकिन उस वीडियो में कुछ फाउंडर्स और यूजर द्वारा comment किया गया है कि OES मोबाइल एप्लीकेशन को हम प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, क्योंकि प्ले स्टोर में मौजूद कई सारे एप्लीकेशन फेक होते हैं, रियल नहीं होते हैं। तो जिन फाउंडर्स या यूजर को ऐसा लगता है, वे अब onpassive.com web portal से OES मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि OES मोबाइल एप्लीकेशन को onpassive.com web portal से किस तरह से डाउनलोड करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है mantan Sharma. OES मोबाइल एप्लीकेशन को onpassive.com web portal से डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल में टाइप करना है Onpassive। जब आप गूगल में Onpassive टाइप करेंगे तो सर्च लिस्ट में पहले नंबर पर onpassive.com web portal दिखाई देने लगेगा, जिसमें लिखा हुआ है www.onpassive.com। आपको बस इस लिंक पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे, Onpassive Web Portal का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको प्रोडक्ट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रोडक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। आपको स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पर Onpassive का वेब सोल्यूशन ओ कनेक्ट दिखाई देगा और साइड में यहाँ पर कुछ बिंदु दिखाई देगा। अब इस बिंदु में हमें सबसे नीचे वाले बिंदु पर क्लिक करना है। जब आप इस बिंदु पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने OES लिखा हुआ रहेगा। उसके नीचे digital solution on SaaS subscription लिखा हुआ है। यहाँ पर रीड मोड लिखा हुआ है और नीचे में get the OES app now लिखा हुआ है। यहाँ पर गूगल प्ले का ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पर ऐप स्टोर का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि आप एंड्रॉयड मोबाइल इस्तेमाल करते हैं तो आपको प्ले स्टोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यदि आप आईफोन इस्तेमाल करते हैं तो आपको बस ऐप स्टोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। भारत में ज़्यादातर लोग एंड्रॉयड फ़ोन इस्तेमाल करते हैं और मैं भी एंड्रॉयड फ़ोन इस्तेमाल करता हूं। तो एंड्रॉयड फ़ोन के लिए हमें गूगल प्ले वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप गूगल प्ले वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा और आप सीधा गूगल प्ले स्टोर में चले जाएंगे। गूगल प्ले स्टोर में यहाँ पर OES ऑफिशियली लिखा हुआ है और नीचे में Onpassive टेक्नोलॉजी LLC लिखा हुआ है। 5.0 का रैंकिंग मिला है इसे और 10 के लोगों ने इसे डाउनलोड कर लिया है। OES एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल करने के लिए हमें बस इंस्टॉल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अभी कंप्यूटर में यह ऑप्शन कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है, लेकिन जब आप यह सब अपने मोबाइल में करेंगे तो आपके मोबाइल में OES mobile application install होने लगेगा। OES में मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद आपको बस ओपन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप ओपन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल स्क्रीन पर यूजर आईडी और पासवर्ड फिल करने का ऑप्शन दिखाई देगा और उसके नीचे में लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा। यूजर आईडी में आपको अपना ओमेल आईडी डालना है और पासवर्ड में जो आप इकोसिस्टम में लॉगिन करते समय डालते हैं वही डालना है। उसके बाद लॉगिन बटन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन बटन पर क्लिक करते ही OES का मोबाइल एप्लीकेशन आपके मोबाइल में ओपन हो जाएगा। अब आप OES mobile application के फीचर और ऑप्शन को आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं इस वीडियो में दी गई जानकारी को अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे comment में पूछ सकते हैं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।